इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Medcorcal Tablet एक पोषण पूरक है जिसका उपयोग उन लोगों में निम्न रक्त कैल्शियम के स्तर को रोकने या इलाज के लिए किया जाता है जिन्हें अपने आहार से पर्याप्त कैल्शियम नहीं मिलता है। यह शरीर में कैल्शियम के स्तर में सुधार करता है। यह आपकी हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने में मदद करता है और ऑस्टियोपोरोसिस जैसे किसी भी हड्डी के विकार के जोखिम को कम करता है। कैल्शियम नसों, कोशिकाओं, मांसपेशियों और हृदय के सामान्य कामकाज के लिए भी आवश्यक है। इस संयोजन में अन्य विटामिन और खनिज होते हैं जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने, शरीर के चयापचय को बढ़ाने और समग्र स्वास्थ्य में सुधार करने में मदद करते हैं। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Medcorcal Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Medcorcal tablet calcium carbonate, magnesium hydroxide, zinc sulphate monohydrate और विटामिन डी तीन का एक संयोजन है। कैल्शियम कार्बोनेट एक आहार पूरक है जिसका उपयोग तब किया जाता है जब आहार में कैल्शियम की मात्रा पर्याप्त नहीं होती है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एक एंटासिड है जो पेट में अत्यधिक एसिड को बेअसर करता है। जिंक सल्फेट मोनोहाइड्रेट एक पोषण पूरक है जो हमारे शरीर को आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करता है और समग्र स्वास्थ्य में सुधार करता है। विटामिन डी तीन विटामिन डी का ही एक रूप है। यह आपके रक्त में विटामिन डी के स्तर को बढ़ाता है। यह बदले में आपके रक्त में कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है, जिससे आपको भोजन से अधिक कैल्शियम अवशोषित करने में मदद मिलती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।